हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। बारिश का मौसम और कुछ चटपटा तीखा खाने का मन तो होता ही है। क्रेविंग बहुत ज़बरदस्त हो रही है। आज बना लिए हैं कुछ दो रेसिपीज़ cheating करी हैं। आज मैंने एक मसाले से ही दो रेसिपीज़ बनाई हैं फ्रेंड्स। और ये देखिए प्याज, अदरक, लहसुन और मिर्ची ये मैंने ले ली थी और इसे काट पीट लिया है। और ये मसाले मैंने भूंज लिए हैं, सूखे धनिया, जीरा और सौंफ। चढ़ा दी है कढ़ाई। कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा सरसों का तेल, लगा दिया है राई से फोरन। राई का इसमें फोरन डाल दिया है और अब मैं इसमें डालूँगी थोड़े से जीरे। और जीरे भी चटक चुके हैं फ्रेंड्स। जीरा और राई तो कंपलसरी है आपको फोरन के लिए। और इसमें डाल दिए हैं ये सारे मसाले, प्याज, लहसुन, अदरक और मिर्ची। इसे मैंने बारीक बारीक काट लिया था और अब इसे मैं करूँगी फ्राई। इसको फ्राई करने के बाद इसमें मैं डालूँगी आलू। आलू भी उबाल लिए हैं और इसी बीच मैंने वो जो सूखे मसाले भूंजे थे उसको मैंने दरदरा पीस लिया है ग्राइंडर में। और ये आलू भी देखिए उबल कर रेडी हो चुके हैं। मसाला भी लगभग लगभग भुन चुका है और इसे मैंने ऐड कर दिया है थोड़ी सी सूखी धनिया पाउडर और डाल दी है लाल मिर्च पाउडर भी थोड़ा सा, क्योंकि ज़्यादा तीखा नहीं है पसंद, लेकिन कुछ तीखा तो होना ही चाहिए। और ये डाल दिए हैं आलू। अब इसे मैं मसल लूँगी इसी में। ये एक मसाला बन जाएगा फ्रेंड्स। तो इसी से आज दो डिशेस मैंने तैयार करनी है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये आलू मैश हो गए हैं। और डाल दिया है स्वाद के अनुसार नमक। कहते हैं ना कि आपके दिमाग में क्या कुछ चलता रहता है, आप रेसिपीज़ के बारे में सोचते हो, तो आज मेरे दिमाग में भी कुछ चला तो मैंने सोचा चलो ये recipe बनाती हूँ। और इसमें ऐड कर दिया है थोड़ा सा अमचूर पाउडर और ये जो मैंने मसाला कूट के रखा है इसे भी इसमें ऐड कर दिया है। तो कुछ पाव पड़े हुए थे तो मैंने सोचा चलो क्यों ना पाव से ही आज recipe ट्राई करते हैं। तो फिर आज ये मसाला बना के आलू का और पाव को ही लगाना था मुझे ठिकाने, क्योंकि पाव बच गए थे तो मैंने सोचा चलो आज पाव से ही कुछ बना लिया जाए। और डाल दी है थोड़ी सी इसमें धनिया पत्ती, क्योंकि जब तक आप अपने दिमाग के घोड़े नहीं दौड़ाएंगे तब तक आपको दिमाग में कुछ भी नहीं आएगा। और घोड़े दौड़ाना भी ज़रूरी है, क्योंकि आप एक यूट्यूबर हैं और आपको बहुत अच्छी अच्छी हेल्दी रेसिपीज़ बनाना है और अपने व्यूवर्स को भी दिखाना है। और ये देखिए ये मसाला तैयार हो चुका है।
अब बारी आती है, कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है, कढ़ाई की बारी है क्योंकि आज इसी में बनेंगे पाव से चटपटे पाव के भरवा ब्रेड। भरवा ब्रेड बना रही हूँ आज पाव से ही, चाहे आप उसे पकोड़ा कह लें या कुछ भी कह लें फ्रेंड्स। और आज इस तरीके से मुझे बनाना है क्योंकि पाव बचे हुए थे तो मैंने सोचा चलो आज इनको भी कुछ इनका उद्धार किया जाए। और डाल दिया है इसमें थोड़ा सा पानी क्योंकि इसे गलाना है। और मसल मसल के पानी के साथ मैंने पाव को गला लिया है। आज पाव के स्टफ्ड पकौड़े या कुछ भी आप कह लें, लेकिन उसे मुझे फ्राई नहीं करना है, ना सेलो फ्राई ना डीप फ्राई। आज मैं बनाऊंगी अपने कढ़ाई वाले ओवन में पाव के पकौड़े, वो भी नॉन फ्राइड। और ये देखिए इसे मसल कर मैंने एक जैसा कर लिया है। और अब इसकी बनाऊंगी मैं छोटी-छोटी लोइयाँ। और बगल में आलू का मसाला भी झाँक झाँक के कह रहा है कि भाई अब मेरी बारी कब आएगी। और ये देखिए इसे एक सार कर लिया है। अब इसकी स्टफिंग जाएगी लोइयों के अंदर। लोइयाँ रेडी हो रही हैं फ्रेंड्स। आप भी कभी इस तरीके से बनाकर ट्राई करें, जब आपकी ब्रेड वगैरह कुछ बच जाए तो ये ज़रूर ट्राई करें। नॉन फ्राइड कभी-कभी खाने की इच्छा होती है, ऑयली खाना खाने की इच्छा नहीं होती है ज़्यादा, तो आप ऐसे भी बनाकर एक बार ट्राई करके देखें। आप ब्रेड से भी इसे बना सकते हैं। और ये मैंने स्टफिंग रेडी कर ली थी और इसमें मैंने भर दी है। और इस तरीके से इसके मुझे छोटे-छोटे पकौड़े से बना लेना है। ये देखिए ये रेडी हो रहे हैं। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होने वाली है ये डिश फ्रेंड्स। आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। और जो बैटर रखना है, बैटर यानी जो पाव का मैंने जो एक वो बनाया था डो, उसे आपको बहुत ज़्यादा टाइट नहीं बनाना है, टाइट नहीं रखना है, थोड़ा लूज़ रहे। और देखिए ये मैंने इस तरीके से बना करके रेडी कर लिए थे। और ये प्री हीट कर ली थी मैंने कढ़ाई, क्योंकि ये अपना देसी स्टाइल वाला ओवन है। और इसमें मैंने रख दिए थे ये बॉल्स।
और इसे अब मैं ढाँक दूँगी एक थाली से। और देखिए इसको अलट पलट कर सेंकते जाना है। इसमें थोड़ा टाइम लगता ज़रूर है, लेकिन ये recipe बहुत अच्छी तैयार होती है। और आप भी इसे चटनी के साथ या किसी भी मीठी खट्टी चटनी के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। और उसके बाद ये मसाला भी कुछ बच गया था आलू का तो मैंने सोचा अब इसका क्या करूँ। तो झटपट मैंने लिए दो कटोरी बेसन और इसमें मिलाए कुछ सूखे मसाले, जैसे कि मिर्च पाउडर, नमक, हींग और थोड़ी सी अजवाइन। हींग बेसन के किसी भी खाद्य पदार्थ में आप डालें, उसका टेस्ट दुगना हो जाता है। और फ्रेंड्स, इसमें मैंने ऐड कर दिया था थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर से अच्छी बाइंडिंग हो जाती है और कोई भी चीज़ आप इससे बनाते हैं तो कुरकुरापन आ जाता है। और डाल दिया था थोड़ा सा पानी। और इसका ये बैटर तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। और ये मैंने उस मसाले के ये गोल गोल टिकिया सी बना ली थी और इसको डीप फ्राई करने के लिए एक तैया सी ले ली थी मैंने, जिसमें जलेबी बनाते हैं। आज इसी में मैंने इनको सेंक लिया था क्योंकि मैं गोल नहीं बनाए, मैंने इसको चिपटे चिपटे रखे थे, इसलिए आज तैया में बनाए हैं। तेल ले लिया था सरसों का, क्योंकि बेसन की चीज़ सरसों के तेल में ही बहुत अच्छी बनती है। और इसे थोड़ा सा चिपटा करके मैंने इसमें डाल दिया था और बहुत टेस्टी ये भी बनकर तैयार हुए थे। आपको आज की डिशेस कैसी लगी फ्रेंड्स, ज़रूर बताएँ मुझे। एक तीर से दो निशाने मैंने साधे हैं आज और एक मसाले से ही दो रेसिपीज़ तैयार की हैं फ्रेंड्स। और थोड़ी सी cheating तो की है, लेकिन आप इंजॉय करेंगे, आप मेरे वीडियोस को देखें और एक बार आप ज़रूर इस तरीके से बनाकर देखें फ्रेंड्स, बहुत ही डिलीशियस बनती हैं ये डिशेस। ये सब आपकी अपने दिमाग की उपज होती है कि आपको थोड़े से में ही कितना अच्छा प्रिपरेशन करना है। तो आज मैंने वही किया है, अपने दिमाग के घोड़े दौड़ा करके आज ये डिशेस तैयार कर ली हैं। बरसात का मौसम है तो कुछ चटपटा तो मन होता ही है खाने का, तो फ्रेंड्स आज ये बना लिए हैं। आप भी इसे ट्राई करें, एंजॉय करें। चटनी के साथ, सॉस के साथ या दही की चटनी के साथ आप इसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं और अपने मेहमानों को भी बनाकर खिला सकते हैं फ्रेंड्स। तो आज की आपको ये रेसिपीज़ कैसी लगी फ्रेंड्स, मुझे ज़रूर बताएँ, एंजॉय करें। और ये देखिए ये कितने कुरारे सिक कर तैयार हुए हैं, प्लेटिंग भी रेडी हो चुकी है।
और आ जाएँ आप भी।